हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। दरअसल पीपीटी आज नहीं कंप्लीट, जो आपका हिस्ट्री GEOGRAPHY चलता है अल्टरनेट डे, डेज पे, वो आपका पीपीटी कंप्लीट नहीं हो पाया था, इसीलिए आज सैटरडे था। मैं सोचा आपका क्लास जो है कंटिन्यू रहे। हमने आज सिर्फ बोर्ड पर ही पढ़ाने का लिया है, ठीक है, क्योंकि पीपीटी नहीं बन पाया। उसका एक रीज़न होता है, हो, था कि कान्हा जी ने हमको बुला लिया था, ठीक है, तो मतलब उनका दर्शन में करने चला गया था, इसीलिए पीपीटी आपका कंप्लीट नहीं हो पाया है, ठीक है। तो आज हम उत्तर प्रदेश स्पेशल से जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, चाहे आर ओ आर ओ में पूछे गए हैं, चाहे उत्तर प्रदेश पीसीएस में पूछे गए हैं, ठीक है, वो सभी क्वेश्चन आज हम कर लेंगे। लोअर में भी जो आए हैं, यूडीए एलडीए में भी सब आए हैं, सभी क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन-कौन से टॉपिक का देखेंगे आज हम देखेंगे। यहाँ पर हम सब डिनोट करके दिखाएंगे कहाँ कौन सा आपका औद्योगिक केंद्र, वैज्ञानिक संस्थान, उत्पादन केंद्र, ये सब कहाँ है, तो मतलब कौन सा संस्थान कहाँ पर है ये, क्योंकि यहाँ से हर बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अभी आर ओ आर ओ 2023 का पेपर दिए होंगे, वहाँ पर भी आपके इससे क्वेश्चन बने थे, ठीक है, दो क्वेश्चन बन गए थे यहाँ से, ठीक है। तो चलते हैं, हम डिनोट करके दिखाएंगे, आपको फीलिंग नहीं होगा, मतलब वैसे ही फील नहीं होगा कि आज आपका पीपीटी नहीं है, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं पहला हम कहाँ पे चलते हैं। पहले हम गौतम बुद्ध नगर में चलते हैं। ये देखिए गौतम बुद्ध नगर, इसी गौतम बुद्ध नगर में एक स्थान पड़ता है नो, नोएडा, जो अभी न्यू सिटी बनी है, मतलब इसको एक एडवांस सिटी के रूप में विकसित, विकसित किया गया है। यहाँ पर आपका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट संस्थान पड़ता है, क्योंकि वो संस्थान बार-बार पूछ लिया जाता है। कौन का स-, कौन सा संस्थान है, तो उस संस्थान का नाम है BB Giri national labour institute. मैं लिख देता हूँ, BB Giri national, national labour institute, ठीक है, national labour institute, labour institute, ठीक है। तो ये कहाँ पे पड़ता है, BB Giri national labour institute कहाँ पे पड़ता है, ये नोएडा में पड़ता है, याद रखेंगे। कहाँ पर पड़ेगा, ये नोएडा में पड़ेगा, यहीं पे गौतम बुद्ध नगर में नोएडा है, यहीं पर पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए ये तो एक नोएडा का आ गया। अब एक लखनऊ का बहुत बार पूछा जाता है, कौन सा संस्थान, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, कहाँ पर है, ये लखनऊ में है। तो ये कौन सा संस्थान है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, लिख देता हूँ सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, रिसर्च इंस्टीट्यूट।
इंस्टीट्यूट, ठीक, याद रखेंगे ये। ये कहाँ पर है? ये आपका लखनऊ में पड़ता है, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, याद रखेंगे। तो दो चीज़ याद रखेंगे, BB Giri national labour institute Noida में पड़ता है और लखनऊ में सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये कहाँ पे पड़ता है? ये आपका लखनऊ में पड़ता है। ये दोनों क्वेश्चन कब आए थे? 2016 में पीसीएस में आए थे। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय, ये उसी वहीं पर है गो अनुसंधान संस्थान। तो गाय से रिलेटेड कौन, अभी मैं कहाँ गया तो बताया था आपको वृंदावन, ठीक है। तो वृंदावन कान्हा जी बुलाए थे वृंदावन, ठीक है। तो मैं मैं वृंदावन नहीं गया था, मैं गया था मनगढ़, ठीक है। तो वो भी कान्हा जी का ही स्थान है। तो मैं जैसे ये मैं वृंदावन इसलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि ये जो संस्थान बता रहा हूँ ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु विज्ञान विश्वविद्यालय, ये कहाँ पर है? मथुरा में है, याद रखेंगे। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, लिख दिया पंडित दीनदयाल, ठीक है, दीन दयाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। उपाध्याय, ठीक है, जिनको स्लो लगेगा वो तेज कर लेंगे, ठीक है, स्पीड को बढ़ा लेंगे। पशु चिकित्सा, ठीक है, पशु चिकित्सा विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान ये कहाँ पर है? ये मथुरा में है। या आपसे क्वेश्चन पूछ ले, गो अनुसंधान संस्थान विज्ञान कहाँ है? कहाँ पर? गो अनुसंधान, ठीक है, अनुसंधान संस्थान विज्ञान, ठीक है, संस्थान विज्ञान ये कहाँ पर है? ये आपका मथुरा में पड़ता है। तो दोनों पूछे सकता है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान कहाँ पर है? ये ये मथुरा में है। या गो अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये संस्थान विज्ञान ये भी मथुरा में है। तो दोनों आपका मथुरा में पड़ता है। तो तीन चीज़ें अभी हम बता चुके हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और याद रखिएगा, क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान ये कहाँ पे पड़ता है? तो ये देखिए गाजीपुर, यहाँ पर देखिए गाजीपुर है। तो यहाँ पर कौन सा संस्थान है? क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान। ध्यान से देखिए, क्षेत्रीय, मैं लिख देता हूँ, क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण प्रशिक्षण संस्थान। तो ये कहाँ पर पड़ता है? ये आपका पड़ता है गाजीपुर में। तो गाजीपुर में क्षेत्रीय रेल, यहाँ पर ट्रेनिंग होती है, ठीक है, मतलब रेल से रिलेटेड, ठीक है। तो ये क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान गाजीपुर में है। लखनऊ में सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है। BV Giri national labour institute कहाँ पर है? नोएडा में है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय चिकित्सा विज्ञान गो अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ठीक है, एवं यहाँ लिख दीजिए, ठीक है, एवं ठीक, ये कहाँ पर है? ये मथुरा में है। तो चार चीज़ें अब ये कहाँ कब पूछी गई थी, ये आपका जि-, जितना भी अभी मैं बता रहा हूँ ये 2016 और 2019 बीओ में पूछा गया था। ठीक है, अब नेक्स्ट कौन सा संस्थान देखेंगे, एक कैटल रिसर्च। अगर आपसे पूछे कि central institute for research on cattle ये कहाँ पर है, तो मेरठ आप देख रहे हैं, मेरठ कहाँ पर है? मेरठ ये देखिए, मेरठ यहाँ पर है, ऊपर पड़ जाता है ये मेरठ। ठीक है, बागपत के पीछे थोड़ा, जो बागपत अभी क्या हुआ हादसा हुआ है उसके जस्ट पीछे ये देखिए पूरब में इसके मेरठ पड़ जाता है। यहाँ पर कौन सा है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ पे आपका पड़ जाता है central institute for research on cattle, ये भी पूछा गया है। तो लिख देता हूँ सेंट्रल इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट ठीक है, for research, for research on cattle, ठीक है, ऑन कैटल। तो आप समझ जाइएगा, मैं ज़्यादा राइटिंग नहीं रख रहा हूँ क्योंकि जल्दी करना है। तो central institute for research on cattle कहाँ पर है? ये मेरठ में है, याद रखेंगे कहाँ पर, मेरठ में है। ठीक है, तो चलते हैं अब देखिए कौन सा दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर, शिलाधर, तो शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? तो शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान ये कहाँ पर है? ये प्रयागराज में है। ठीक है, इलाहाबाद पहले बोला जाता था, अब प्रयागराज बोला जाता है, यहाँ पर है। तो मैं अगर लिख देता हूँ शिलाधर, बहुत इंपॉर्टेंट है, पीसीएस 2004 में मेंस में आ चुका है कि शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान, ठीक है, मृदा विज्ञान संस्थान, तो ये कहाँ पर है? विज्ञान संस्थान, तो ये कहाँ पर पड़ेगा आपका? ये आपका पड़ेगा प्रयागराज में। कि कहाँ पर पड़ेगा? ये देखिए प्रयागराज यहाँ पर है। प्रयागराज से अगर मैं पूछूं कि कितने ज़िले शेयर कर रहे हैं बाउंड्री, तो ये चित्रकूट इधर देख रही है, कौशाम्बी देख रहे हैं, प्रतापगढ़, जौनपुर, ठीक है, संत रविदास नगर, मिर्जापुर, ठीक है, तो ये सब प्रताप, ये प्रयागराज से ज़िले शेयर करते हैं। तो शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? प्रयागराज में। ठीक है, ये हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं कौन सा है। ठीक है, एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है, कौन सा क्वेश्चन? आगरा में एक चीज़ और कौन सा है? आगरा में एक लेप्रोसी, सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट, अगर पूछे आपसे कि कहाँ पर है, मैं लिख देता हूँ central leprosy institute, leprosy institute, ठीक है, इंस्टीट्यूट कहाँ पर है?
ये आपका कहाँ पे पड़ जाता है? आगरा में पड़ जाता है। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट, या इसको कभी-कभी नाम से आ जाता है national Jalma institute for replace leprosy and mycobacterial diseases, ठीक है। तो इंग्लिश वाला देख लीजिएगा, जालमा आएगा तो थोड़ा सा एक बार इंग्लिश देख लीजिएगा, तो लेप्रोसी वहाँ जरूर लिखा रहेगा। सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट आगरा में है, ठीक है। तो हमने अभी तक कितना बता दिया, शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज में, क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान गाजीपुर में, central drug research institute Lucknow में, सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट कहाँ पर आगरा में, central institute for research on cattle कहाँ पर है, ये मेरठ में है। बीबी गिरी नेशनल लेबर इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, ये गौतम बुद्ध नगर नोएडा में है, ठीक है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान संस्थान मथुरा में, गो अनुसंधान संस्थान विज्ञान मथुरा में है, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को लाइक शेयर मतलब अच्छा रिस्पॉन्स आया तो मैं उत्तर प्रदेश स्पेशल ऐसे ही पढ़ा दूंगा, ठीक है, क्योंकि हमको आसान भी पड़ेगा, क्योंकि आपको पीपीटी बनाना नहीं पड़ेगा हमको, ठीक है। तो क्योंकि हमको सबसे ज़्यादा मेहनत पीपीटी में ही लगता है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे ही पढ़ा सकता हूँ आपको, ठीक है। तो आप बताइएगा कैसे आज, क्योंकि आज फर्स्ट टाइम मैं आपको की क्लास इस टाइप से ले रहा हूँ, नहीं तो हमेशा आपको handwrittennotes में लेता हूँ, ठीक, लेता था, ठीक है। अब चलते हैं, देखते हैं कुछ ऐसे संस्थान, वो ऐसे क्षेत्र जो वहाँ पर उसके लिए फेमस है, को, कौन कौन सी चीज़ें हैं, ठीक है। तो चलते हैं दूसरे पे पीपीटी पे यहाँ पर चलते हैं। तो चलते हैं कुछ पहले और देख लेते हैं। जैसे मैं बोलता हूँ कि इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज कहाँ पर, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज ट्रांस कहाँ पर है, तो इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज कहाँ पर, रायबरेली में। तो जो लोग रायबरेली से होंगे उनको पता होगा कि रायबरेली यहाँ पर कौन सा संस्थान है, ये देखिए रायबरेली, ठीक है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा रायबरेली। अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो कौन सा संस्थान, इंडियन, याद रखिएगा इंडियन टेलीफोन, टेलीफोन इंडस्ट्रीज, ठीक है, इंडस्ट्रीज ये कहाँ पर है। जब जैसे मैं इसलिए मैप में दिखाता हूँ, जब आपको मैप में आप एक बार पढ़ेंगे तो ज़्यादा आपको मतलब याद होगा, कॉन्सेप्ट ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि मैं यहाँ पर डिनोट कर रहा हूँ, आपको लिख रहा हूँ, ठीक है, भूलेगा नहीं। एक हो गया ये रायबरेली में इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री। अब थोड़ा बुंदेलखंड एरिया में आ जाते हैं। ये नीचे इधर जितना एरिया पड़ता है ये सब बुंदेलखंड वाला। बुंदेलखंड में एक एरिया पड़ता है, एक, एक संस्थान पड़ता है, ट्रांसफार्मर फैक्ट्री पूछा जाता है बहुत बार कि ट्रांसफार्मर फैक्ट्री कहाँ है, तो यहाँ पर लिख दीजिए ट्रांसफार्मर फैक्ट्री, ट्रांसफार्मर फैक्ट्री। तो ये ट्रांसफार्मर फैक्ट्री कहाँ पर है, झांसी में है। कहाँ पर है, झांसी में है ट्रांसफार्मर फैक्ट्री। कृत्रिम अंग निर्माण के निगम कहाँ है, बहुत बार ये भी पूछा गया है आपके पेपर में, जो अभी मैं बता रहा हूँ चारों, ये 2009 में पूछा गया है, ठीक है। मैं वो भी बता देता हूँ कहाँ कहाँ से पूछा गया है। तो ये कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ है? तो कानपुर देखें, कानपुर में, कानपुर में कौन सा संस्थान है? कृत्रिम अंग निर्माण निगम, याद रखेंगे कृत्रिम अंग निर्माण निगम। अगर आपसे कोई पूछ ले कि कृत्रिम अंग निर्माण निगम कहाँ पर है, तो ये कानपुर में है। अब मैं पूछूं उर्वरक कारखाना कहाँ पर है, बताइए उर्वरक कारखाना कहाँ पर है? तो ये उर्वरक कारखाना कहाँ पर है? तो ये प्रयागराज में है। अब प्रयागराज में नहीं है, एक ये प्रयागराज का एक एरिया पड़ता है फूलपुर, ठीक है, उसी के जस्ट बगल में एक एरिया है फूलपुर, यहीं पर उर्वरक कारखाना है, ठीक है। तो याद रखेंगे उर्वरक अगर कारखाना पूछे, उर्वरक कारखाना, ठीक है, कारखाना, तो ये अगर उर्वरक कारखाना पूछे आपसे कि ये फूलपुर में है, मैं यहाँ लिख देता हूँ फूलपुर, ठीक है, फूलपुर। तो यहाँ पर 2009 के क्वेश्चन में क्या क्या पूछा था? इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज कहाँ पर है? रायबरेली में है। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी में पड़ता है, और ये कृत्रिम अंग निर्माण निगम कानपुर में पड़ता है, ठीक है। कहाँ पर? कृत्रिम अंग निर्माण निगम कानपुर में, और फूलपुर में उर्वरक कारखाना पड़ता है। अब देखिए ये तो हो गया। अब एक क्वेश्चन जो अभी आर ओ आर ओ में आया था वो क्या पूछा गया था? पूछा गया था भारत खंडे संगीत संस्थान कहाँ गया है, ठीक है। तो भारत खंडे संगीत संस्थान कहाँ पर है? ये लखनऊ में है, लेकिन अब इसका नाम चेंज कर दिया गया है। अब इसका नाम क्या कर दिया गया? भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय, ठीक है। पहले इसका नाम क्या था? भारत खंडे संगीत संस्थान, अब अब भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय। तो ये याद रखिएगा, भारत खंडे संगीत संस्थान, ठीक है, संगीत संस्थान। तो ये भारत खंडे संगीत संस्थान कहाँ पर है? ये लखनऊ में ही। देखिए मैंने लखनऊ में डिनोट कर दिया, भारत खंडे संगीत संस्थान लखनऊ में, या भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये लखनऊ में है, ठीक है। अब देखिए एक इलाहाबाद में एक चीज़ और देख लीजिए, या प्रयागराज में एक चीज़ और देख लीजिए, क्या देख लेंगे? Nirala art gallery, Nirala art gallery, ठीक है, नीला निराला आर्ट गैलरी कहाँ पर है? ये भी आपका इलाहाबाद में पड़ता है या प्रयागराज में पड़ता है। क्या है? निराला आर्ट गैलरी। वाराणसी का देख लेते हैं, ठीक है, मोदी मोदी जी के कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ है? ये देखिए वाराणसी है। वाराणसी में एक चीज़ बहुत पूछा जाता है, कौन सा? Indian Institute of Handloom Technology, याद रखेंगे Indian Institute Institute of Handloom Technology, ठीक है, हैंडलूम टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजी। तो तो इतना याद रखेंगे। वाराणसी में Indian Institute of Handloom Technology ये कहाँ पर पड़ता है आपका? ये आपका वाराणसी में पड़ता है। फूलपुर में उर्वरक, निराला आर्ट गैलरी प्रयागराज में, कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर में, ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी में, इंडियन टेलीफोन इंस्टीट्यूट रायबरेली में, भारत खंडे संगीत संस्थान लखनऊ में पूछा गया था इस बार, ठीक है। और देख लेते हैं कौन कौन से। देखिए एक बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ है, सब्जी जैसे हम सब खरीदते नहीं सब्जी, तो सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये वाराणसी में है। तो वाराणसी में क्या है? भारतीय सब्जी, तो भारतीय सब्जी, एक मिनट, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, सब्जी अनुसंधान रिसर्च सेंटर कहाँ है वेजिटेबल का अनुसंधान संस्थान, ठीक है, ये कहाँ पर है? ये वाराणसी में है, ठीक है, याद रखेंगे वाराणसी में। इसको क्या बोला जाता है? आई आई वी आर भी बोला जाता है, ठीक है। अब आप सोचेंगे इस वाराणसी में ये आई आई वी आर याद करें कि ना याद करें, आपको इसको भी याद करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे 2013 में क्वेश्चन ये आया था कि सब्जी अनुसंधान ऐसे पूछ लिया था कि कहाँ पर है, लेकिन जब दो एक, एक बार क्वेश्चन आया था आपका, शायद आया था जल्दी ही आया था, उसी एक दो साल के अंदर आया था, सिर्फ यही पूछ रहा था कि आई आई वी आर कहाँ पर स्थित है। तो आई आई वी आर आपको वाराणसी में बताना है, उसको याद भी रखना होगा। और भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? वाराणसी में। तो Indian Institute of Vegetable and Research, ठीक है, तो ये कहाँ पर है? ये वाराणसी में, याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब दलहन इंस्टीट्यूट कहाँ है? आई आई पी आर, ठीक है, Indian Institute of Pulses Research, ठीक है, तो ये कहाँ पर है? ये कानपुर में है, याद रखेंगे, ये कहाँ पर है? कानपुर में। तो ये देखिए कानपुर में, ये कहाँ पर है? आई आई पी आर. अगर आई आई पी आर तो पल्सेज रिसर्च कहाँ पर है? ये कानपुर में है, याद रखेंगे। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, तो मैं लिख देता हूँ भारतीय दलहन, ठीक है, दलहन अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान संस्थान। तो आपको चाहे थोड़ा सा ही पढ़े होंगे, लेकिन अभी जितना पढ़े हैं सब कुछ याद हो गया होगा। अब देखिए गन्ना अनुसंधान, ठीक है, शुगर रिसर्च सेंटर कहाँ पर है, ठीक है, Indian Institute of Sugar Research, ये कहाँ पर है। देखिए कई कई बार आप कंफ्यूज होते होंगे कि शुगर कहाँ पर, शुगर रिसर्च सेंटर, ये शुगर केन, सॉरी गन्ना का शुगर केन होगा, ठीक है, चीनी वाला आपका कानपुर में जाएगा, ठीक है। तो वही मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपका चीनी वाला पूछे, ठीक है, भारतीय चीनी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो वो कानपुर में है, ठीक है। चीनी अनुसंधान संस्थान, चीनी अनुसंधान, अनुसंधान संस्थान, ठीक है। तो ये कहाँ पर है? ये आपका कानपुर में है। लेकिन अगर पूछे गन्ना अनुसंधान संस्थान, भारतीय गन्ना अनुसंधान, शुगर केन की बात करें तो ये लखनऊ में पड़ जाता है, ठीक है। भारतीय गन्ना अनुसंधान, ठीक, गन्ना अनुसंधान संस्थान, ठीक है। तो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पड़ेगा? ये लखनऊ में पड़ेगा। अगर आपसे चीनी वाला पूछे तो वो कानपुर में पड़ेगा, दाल वाला पूछे तो ये भी कानपुर में पड़ेगा। अब पूछे बागवानी, भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, तो ये यहाँ पर नहीं है, ये बंगलोर में है। तो भारतीय मैं यहीं लिख देता हूँ, थोड़ा सा छोटा सा, जैसे इंडिया बना देता हूँ। तो यहाँ पर बंगलोर है, यहाँ पर क्या है, भारतीय बागवानी, भारतीय बागवानी, ठीक है, बागवानी अनुसंधान संस्थान, ठीक है, अनुसंधान संस्थान। तो ये कहाँ पर है? ये आपका बंगलौर में है, ठीक है। अब देखेंगे क्वेश्चन आप करेंगे, काफ़ी क्वेश्चन इन सब पर बना है। अब चलते हैं एक आर ओ आर ओ का क्वेश्चन और देख लेते हैं जो 2010 में पूछा गया था। पूछा गया था स्कूटर इंडिया लिमिटेड कहाँ पर है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। स्कूटर इंडिया लिमिटेड तो लखनऊ दिख रहा है, यहीं पर है स्कूटर इंडिया लिमिटेड, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है स्कूटर इंडिया लिमिटेड। अगर स्कूटर इंडिया लिमिटेड पूछे तो कहाँ पर है? ये लखनऊ में है, याद रखेंगे, ठीक है। अगर मॉडर्न बेकरीज पूछे, ठीक है, मॉडर्न बेकरीज कहाँ पर है? कानपुर में, तो यहाँ पर लिख दीजिए मॉडर्न बेकरीज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न बेकरीज कहाँ पर है? कानपुर में। सीमेंट कारखाना कहाँ पर है? तो सीमेंट कारखाना कहाँ पर है? ये रायबरेली में है, ठीक है। सीमेंट कारखाना रायबरेली कहाँ पर है? यहाँ पर, ये लखनऊ के आसपास है ना, रायबरेली, ये देखिए, तो यहाँ पर कौन सा है? सीमेंट कारखाना, ठीक है, रायबरेली। तो सीमेंट कारखाना कहाँ पर है? ऐसे पूछा था, वहाँ ऑप्शन दिया था बरेली, ठीक है, रायबरेली में सीमेंट कारखाना है, ठीक है। तो याद रखेंगे सीमेंट कारखाना कहाँ पर है? रायबरेली में है। उर्वरक कारखाना, तो उर्वरक कारखाना कहाँ पर है? वो आंवला में पड़ता है, ठीक है। तो उर्वरक दो कारखाने, एक फूलपुर वाला याद रखेंगे, एक आंवला वाला याद रखेंगे, ठीक है। अब पूछेंगे आंवला कहाँ, जैसे फूलपुर प्रयागराज में पड़ जाता है, तो आंवला कहाँ, तो वो बरेली में पड़ता है, ठीक है। तो बरेली कहाँ पे आपका है? तो बरेली ये ऊपर है, यहाँ पर बरेली है, यहीं पर आंवला है। तो उर्वरक अगर कारखाना बहुत बार पूछा जाता है, उर्वरक कारखाना, ठीक है, उर्वरक कारखाना कहाँ पर है? यह बरेली में है, ठीक है। वो आंवला पूछा जाता है, बरेली नहीं पूछा जाता, ठीक है, आंवला में है, ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट है। या एक बार 2016 में पूछा था, आर ओ आर ओ में ही क्वेश्चन पूछा था, यही यही क्वेश्चन पूछा था कि इफ्को यूरिया कारखाना, ये याद रखेंगे, इफ्को यूरिया कारखाना, ठीक है, यूरिया कारखाना, ठीक है, कारखाना, ये कार इफ्को यूरिया कारखाना कहाँ पर है? ये भी मतलब यही आंवला में है। इसका कई कई बार उर्वरक कारखाना सिर्फ नाम आ जाता है, कई कई बार आ जाता है। इफ्को यूरिया कारखाना कहाँ पर है? ये बरेली में है। ये देखो, बरेली नहीं आंवला याद रखेंगे, ठीक है, बरेली कभी नहीं आया है, ठीक है। तो दो जगह याद रखेंगे अगर उर्वरक से रिलेटेड आए क्वेश्चन, एक फूलपुर में प्रयागराज में, एक बरेली आप याद रखेंगे यहाँ पर बर, ये सॉरी आंवला याद करेंगे बरेली वाला, ठीक है। तो चलते ये हो गया, ठीक है। अब देखते हैं और कौन कौन सी चीज़ें पूछा गया है, जैसे तेल शोधन कारखाना, तेल शोधन कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में एक ही स्थान पर होता है, ये मथुरा में, ठीक है, मथुरा में तेल शोधन कारखाना है, ठीक है। अब पूछा जाएगा ये कालीन उद्योग कहाँ है? तो कालीन जो अभी हमारा राज्यसभा लोकसभा बना है, वहाँ पर जो कालीन बिछाया गया है वो कहाँ से गया है? वो भदोही से गया है। याद रखेंगे कहाँ से गया है, वो भदोही से। तो भदोही का नाम चेंज करके उसको क्या कर दिया गया है? संत रविदास नगर, ठीक है, याद रखेंगे भदोही को अब संत रविदास नगर कहते हैं, ये भदोही। तो याद रखेंगे भदोही से क्या है, कालीन। कालीन के लिए अगर कोई चीज़ है तो कालीन उद्योग कहाँ पर है? भदोही में है, ठीक है। एल्युमिनियम उत्पादन कहाँ होता था, ये भी अब पूछा गया है, तो एल्युमिनियम उत्पादन ज़्यादा सब सोनभद्र में, ठीक है। कहाँ है सोनभद्र, यहाँ एल्युमिनियम कारखाना है का, ठीक है, तो यह याद रखेंगे। चलते हैं कुछ इंस्टीट्यूट और देखते हैं कौन कौन से इंस्टीट्यूट है। अब यहाँ पर देखते हैं, ये एक बहुत बार पूछा गया है, लाल बहादुर शास्त्री गन्ना विकास संस्थान कहाँ पर है, ठीक है। तो ला तो ये लखनऊ में है, याद रखेंगे लखनऊ में बहुत इंपॉर्टेंट है, 2010 में आर ओ आर ओ में पूछा गया है। लिख देता हूँ, लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री गन्ना विकास संस्थान, ठीक है, गन्ना विकास संस्थान, ठीक है, गन्ना विकास संस्थान कहाँ पर है? ये लखनऊ में आपका पड़ता है, ठीक है। पिकअप कहाँ पर है? तो पिकअप भी आपका लखनऊ में पड़ता है, ठीक है। पिकअप कहाँ है? लखनऊ में पड़ता है, ठीक है। याद रखेंगे इसकी स्थापना कब हुई थी? 1975 में हुई थी। लाल बहादुर शास्त्री गन्ना विकास संस्थान लखनऊ की स्थापना 1975 में की गई थी। अब ये क्वेश्चन और पर कि आपका राज्य चर्म विकास विपणन निगम लिमिटेड बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया, राज्य चर्म विकास विपणन और निगम और लिमिटेड, तो ये आगरा वाला आपका एरिया है, तो यहाँ पर है राज्य, ठीक है, राज्य चर्म विकास, ठीक है, तो राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड, ठीक है, विपणन निगम लिमिटेड, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, निगम लिमिटेड। ये कहाँ पर है? राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड कहाँ पर है? आगरा में है, ठीक है, कहाँ पर है? आगरा में है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं और कौन से कई कई संस्थान देख लेते हैं। जैसे आपका कौन सा संस्थान है, एक संस्थान और है, ठीक है, वो भी देख लीजिएगा, पूछ लिया गया है कभी एक बार, ठीक है, कि आपका उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम कहाँ है, ठीक है, तो कानपुर में आपका क्या है, ये कानपुर एरिया है, तो कानपुर में उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम, ठीक है, वित्तीय निगम, ठीक है, उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम कहाँ पर है? ये कानपुर में पड़ता है। अब देखिए लखनऊ में एक संस्थान बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी आप पढ़िए, ठीक है। कौन सा संस्थान मैं बताने जा रहा हूँ कि नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान, ठीक है, याद रखेंगे राष्ट्रीय वनस्पति वनस्पति शोध संस्थान, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। शोध संस्थान, राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान, या इसको लिख सकते हैं, कई बार ऐसे बॉटनिकल ही आ जाता है, ठीक है, तो ये लिख देता हूँ नेशनल बॉटनिकल, ठीक है, बॉटनिकल रिसर्च, ठीक है, रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? ये नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? ये आपका लखनऊ में है। राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान, वनस्पति कहे तो ये लखनऊ में है, सा अगर ये आपका वेजिटेबल कहे तो ये बनारस में है, ठीक है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। अब लखनऊ से एक क्वेश्चन और बताता हूँ जो दो हज़ार आर ओ आर दो हज़ार इक्कीस में आया है, तो पूछ सकते हैं वो कौन सा क्वेश्चन हो सकता है जो दो आर ओ आर ओ दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ है, मेंस में आया हुआ है। पूछा था उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ है, ठीक है, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद, कृषि अनुसंधान परिषद, ठीक है, अनुसंधान परिषद, ठीक है, तो ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद, ये लखनऊ में है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लखनऊ में, ये देखिए लखनऊ है, हमने डिनोट किया है, ये लखनऊ है, तो ये उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ में है। लखनऊ में अभी हमने कितनी कितनी चीज़ें बचा, बता दी हैं। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ में है, लाल बहादुर शास्त्री गन्ना विकास संस्थान, ठीक है, लखनऊ में है। पिकअप कहाँ पर है? लखनऊ में है, पिकअप पूछा था लखनऊ में। राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, और ये आगरा में क्या है? राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड है। कानपुर में उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम है, ठीक है, ये याद रखना है आपको, ठीक है।
और गन्ना तो हम तो बता ही दिए हैं पहले कि भारतीय गन्ना अनुसंधान कहाँ है, Indian Institute of Sugar Cane Research कहाँ पर है, वो आपका लखनऊ में है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलते हैं दो चार और देख लेते हैं कौन, जैसे जो अब क्वेश्चन में बताने जा रहा हूँ ये भी आपका R O R O pre और मेंस दोनों भी पूछा गया था। अब पूछा गया था अप्रैल पार्क कहाँ पर है, ठीक है, अप्रैल पार्क कहाँ पर है, तो ये कानपुर में है। कानपुर लखनऊ में बहुत से संस्थान है, जानते हैं, ठीक है। तो कान अप्रैल पार्क लिख देता हूँ, अप्रैल पार्क, ठीक है, अप्रैल पार्क, अप्रैल पार्क कहाँ पर है, ये आपका कानपुर में है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है, याद रखेंगे, इसको जैव प्रौद्योगिकी पार्क भी कहते हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क ये आपका लखनऊ में पड़ता है, ठीक है। बायो बॉटनिकल वनस्पति और जो बॉटनिकल वाला वनस्पति वाला वो भी लखनऊ में है। बायो टेक्नोलॉजी, ठीक है, टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है, तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क आपका लखनऊ में है, या इसको कहते हैं जैव प्रौद्योगिकी पार्क, ठीक है, हिंदी में जैव प्रौद्योगिकी पार्क कहते हैं। एग्रो प्रोसेसिंग जोन कहाँ है, तो यहाँ पर देखिए सहारनपुर है ऊपर, सहारनपुर ये क्या किससे बाउंड्री ये शेयर कर रहा है, हिमाचल प्रदेश से, ठीक है। तो सिर्फ हिमाचल प्रदेश से ही ये सहारनपुर शेयर करता है बाउंड्री, ठीक है। तो ये कितना कहाँ है, सहारनपुर में एग्रो प्रोसेसिंग जोन, ठीक है, याद रखेंगे एग्रो प्रोसेसिंग जोन, प्रोसेसिंग अगर पूछे एग्रो प्रोसेसिंग जोन कहाँ पर है, तो ये सहारनपुर में है, ठीक है। ये जो चैप्टर मैं पढ़ा दिया हूँ इसको करने के बाद आप क्या जाइए वहाँ पर Ghatna chakra की बुक लीजिए, ठीक है, या प्रीवियस ईयर में कहीं कहीं जहाँ भी क्वेश्चन आपको उत्तर प्रदेश स्पेशल से मिले उसको करिए, ठीक है। अब देखिए ये तो एग्रो प्रोसेसिंग जोन कहाँ पर है, ये आपका सहारनपुर में है। चर्म वाला हम कहाँ बताए थे, विपणन वाला आगरा में बताए थे। एक लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है, ठीक है, तो उन्नाव है इसी कानपुर और लखनऊ के बीच में कहीं पे, हाँ ये देखिए उन्नाव है। अगर आपसे पूछे कि लेदर टेक्नोलॉजी पार्क, ठीक है, leather technology park, technology park, तो लेदर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर आपका पड़ता है, ये उन्नाव में पड़ता है। तो अप्रैल पार्क कान कानपुर में, उन्नाव में लेदर टेक्नोलॉजी पार्क, लखनऊ में बायोटेक्नोलॉजी पार्क, ठीक है, तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क या जैव प्रौद्योगिकी पार्क, सहारनपुर में एग्रो प्रोसेसिंग जोन, ठीक है, क्या है सहारनपुर में एग्रो प्रोसेसिंग जोन। तो ये चारों 2010 में पीसीएस वो आरओ मेंस प्री मेंस वो प्री में भी आरओ में भी आपका पूछा गया है, ठीक है। तो तो इतना आपको एक चीज़ और याद रख लीजिए, उसको लिखे नहीं थे, बताए थे लेकिन लिखे नहीं थे, Indian Institute of Sugar Technology, ठीक है, तो ये कानपुर में है। तो Indian Institute of शुगर टेक्नोलॉजी, ठीक है, शुगर टेक्नोलॉजी। अगर शुगर केन रिसर्च पूछे तो वो लखनऊ में है। शुगर टेक्नोलॉजी पूछे तो ये कहाँ पर है? टेक्नोलॉजी, तो ये कहाँ पर है? कानपुर में। तो Indian Institute of Sugar Technology कहाँ पर है? कानपुर में है, ठीक है। इसको प्रेजेंट टाइम में इसका नाम है नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट, ठीक है, नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट इसको वर्तमान समय में कहा जाता है, ये कानपुर में है, ठीक है। ट्रिपल IT कहाँ है? तो ट्रिपल IT Prayagraj में है, ठीक है। ट्रिपल IT कहाँ पर है? Motilal Nehru Institute of Technology M I T कहाँ पर है? वो भी आपका प्रयागराज में है। ट्रिपल IT कहाँ पर है? प्रयागराज में है, ठीक है। तो ये IT city अगर पूछे, IT city की स्थापना कहाँ की गई थी? IT city की स्थापना मतलब कई जगह की गई थी, लेकिन जब आपका क्वेश्चन आया था तो वहाँ लखनऊ, ठीक है, IT city आपका लखनऊ में भी है और नोएडा में भी है, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में, ठीक है। तो अभी आज के लिए इतना इतना जितना मैं पढ़ा दिया हूँ ये, हाँ एक चीज़ और देख लीजिए क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद बताया हूँ या नहीं बताया हूँ, ठीक है। ये कानपुर में है, ठीक है, कानपुर में है doctor Bhimrao Ambedkar Institute of Technology for Handicapped, ठीक है, कानपुर में है, ये याद रख लीजिए। क्या? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, ठीक है, याद आ गया, याद ही नहीं आ रहा था, of technology, technology for handicap, ठीक है, हैंडीकैप, ठीक है। तो जो doctor Bhimrao Ambedkar for handicap, ये टेक्नोलॉजी फॉर हैंडीकैप, ये कहाँ पर है? कानपुर में है। ये 2010 में आया है क्वेश्चन, ठीक है, कहाँ पर? आर ओ आर ओ में 2010 में और आर ओ आर ओ मेंस में 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। Doctor Bhimrao Ambedkar for technology of technology for handicap, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तानवे में। किसकी सहायता से हुई थी? वर्ल्ड बैंक की सहायता से हुई थी, ठीक है, याद रखेंगे विश्व बैंक की सहायता से हुई थी, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जितना हमने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है, मतलब संस्थान, इतना अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपके पेपर में यहीं से क्वेश्चन आ जाएगा। इससे ज़्यादा आपका क्वेश्चन अभी तक ना पूछा गया है, मुझे नहीं लगता कोई पूछने की संभावना है, क्योंकि अभी तक इससे ज़्यादा मतलब इससे ज़्यादा लगभग है ही नहीं संस्थान, मतलब जो इम्पोर्टेंट हो, ठीक है। तो याद रखेंगे ये सब। अब इस पीपीटी को इसको क्या करेंगे, अगर चाहिएगा तो दे दूंगा मैं टेलीग्राम पे, वैसे इसका कोई काम नहीं है।
तो अगर आपको पसंद आएगा तो बता दीजिएगा, शेयर लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं अगर हो सकता है जो यूपी अगर आपको पसंद आएगा तो ये उत्तर प्रदेश स्पेशल इसी तरह मैं कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। क्योंकि हमको ये मेथड में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको करवाने में, क्योंकि यहाँ पर लिखना नहीं है, जो करना है सामने ही करना है, ठीक है। तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।